नमस्ते प्यारे बच्चों, मैं आपकी अध्यापी का पूनम दुबे आठवी कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग कुशल से वस्त्वस्त होंगे, यही इश्वर से मंगल कामना करती हूँ तो बच्चों, वर्तमान स्थिती को देखते हुए हम लोगों ने वीडियो क्लासिस के जरिए आप लोगों का पठन वग्याप ज्यान प्राप्त कराना है और इसी के साथ हम सभी अध्यापिकाएं आप लोगों से यह आशा करती हूँ, उमीद करती हूँ कि आप लोग मन लग द्यान से पाट को समझेंगे और ज्यान अरजित करेंगे तो आएए बच्चों हमारी पुस्तक का नाम है परिवेश्ट प्रेष्ट संख्या एक कविता का नाम है मात्र भूमी इस कविता को हमने दो भागों में विभाजित किया है तो बच्चों सबसे पहले हम कवित पर्चे जानेंगे मात्र भूमी के जो कवि है उनका नाम है श्री सोहन लाल द्रवेदी जिनका जन 22 फरवरी 1906 में उत्तर प्रदेश में हुआ था द्रवेदी जी राष्ठी कवि के रूप में जाने चाते हैं वे महत्मा गांधी से अत्य देख प्रभावित थे उनकी कावि में गांधी वादी विचारदारा देखने को मिलती है उनकी लोगप्रिय रचनाई है युगा वतार गांधी, खादी गीत, भैरवी, युगाधार, बांसुरी और बच्चों के लिए दूद्बताशा आदी बच्चों इनकी मृत्यू एक मार्च 1988 में हो गई थी बच्चों प्रस्तुत कविता में कवि ने मात्र भूमी की सुन्दर्ता का वर्णन किया है कवि को अपनी मात्र भूमी पर गर्व है क्योंकि राम सीता, क्रेश्न गौतम, बुद्ध जैसे महापूर्शों ने इस धर्ती पर जन्व लिया है यहाँ पर बहते जन्ने, नदिया, आकाश, जूमता हिमाले और चरणों में जूमता हिन्द महासागत कवि को भाविभोर कर देता है तो बच्चों मात्र भूमी की पहली लाइन है, पहली दो पंक्तिया है उचा खड़ा हिमाले आकाश जूमता है, नीचे चरण तले जुक नित सिंद जूमता है अर्था कभी कहता है कि भारत की उत्तर दिशा में हिमाले परवत है उसकी उचाई आशमान को चूमती है, अर्था इसपर्श करती है भारत के दक्षर में हिन्द महासागर है उसे देखकर ऐसा लगता है, जैसे समुद्र नीचे पैर तले जुक कर भारत मात्वा को बार बार पद को धोरा है उनके पैरों को धुल रहा है बच्चों, या हिमाले हिम का अर्थ होता है बर्फ और आले का अर्थ होता है घर यानि कि बर्फ का घर बर्फ का घर कहां है? हिमाले में सिंदुकार्थ यहां पर सिंदुकार्थ होता है समुद्र सागर सिंदुकार्थ होता है समुद्र सागर यमुना कार्थ होता है यमुना नदी दूसरी लाइन है हमारी गंगा यमुना त्रिवेणी नदिया लहर रही है जगमग छटा निराली पकपग छहर रही है त्रिवेणी का यहां अर्थ दिया गया है तीन नदियों का संगम जहां तीन नदिया आपस में मिलती है तो उसको बोलते हैं त्रिवेणी छहर कार्थ होता है यहां पर विखर रही है तो इसका भावाज जानेंगे त्रिवेणी हैं तीन नदियों का संगम क्या है तीन नदियों का संगम गंगा यमुना और सरस्वती नदियां गंगा यमुना जैसी पवित्र नदियां भारत भूमी की शोबा बढ़ा रही है इसके अतरिक अन्य बहुत सारी नदियां हमारे देश में बह रही है नदियों के जल से किसान अपने खेतों को सीचता है यहां की मिट्टी बहुत उपचाओ है जिससे अन्य प्रकार की फसलिवत्पन होती है यह अगली पंती बहुत ही सुन्दर है कवी ने इसका बढ़न बहुत ही सुन्दरता के साथ किया है यह पुन्य भूमी मेरी यह स्वर्ण भूमी मेरी वह जन्म भूमी मेरी वह मात्र भूमी मेरी पुन्य भूमी का अर्थ होता है पवित्र भूमी सोहन लाल जी कहते हैं या भूमी पवित्रता से भरी है, अता या मेरी पुन्य भूमी है, शश्य शामला फसलों में भरा हुआ है, या मेरा देश फसलों से भरा है, अता सोने जैसा चमकता है, अता या मेरी स्वर्ण भूमी है, इस धर्ती पर जन्म लेने के कारण या मेरी जन्म भूमी है, इस धर्ती में मुझे मात्र तुल प्रेम दिया है मेरी कठोर अगात को सहन करने वाली या मेरी मात्र भूमी है तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही बाकी की पंक्तिया हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे